हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे पास T five Android car stereo है और इस प्लेयर की हेल्प से मैं बताऊंगा आपको Wireless Mirror Link कैसे कर सकते हो। फ़ोन से आप स्क्रीन मिररिंग वायरलेसली विदाउट किसी केबल के थ्रू कैसे कर सकते हो। इसमें वायरलेस मिररिंग के लिए जो एप्लीकेशन दिया हुआ है ये Zlink5 application है और इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप Android Auto plus Apple CarPlay plus wireless और वायर्ड एंड Mirror Link को भी कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं इस एप्लीकेशन की हेल्प से बताऊंगा आपको कि Wireless Mirror Link कैसे कनेक्ट करना है। तो जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो मे भी हो सकता है आपका यहाँ पर carplay और androidauto का इंटरफेस पहले ओपन हो, तो आप इस ब्लू बटन पर क्लिक करके आप Mirror Link के इंटरफेस पर चले जाना। Then यहाँ पर हो सकता है आपका वायर्ड मिररिंग का इंटरफेस ओपन हो, तो आप यहाँ पर सबसे पहले वायरलेस मिररिंग पर क्लिक कर लेना, तो आपका वायरलेस मिररिंग आ जाएगा। तो आपका यहाँ पर दो ऑप्शन ओपन होगा, एक आईफोन से और एक एंड्रॉयड से। मैं आपको एंड्रॉयड फ़ोन से बताऊंगा कैसे वायरलेस मिररिंग करना है। तो मैं एंड्रॉयड पर क्लिक कर देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आ रहा है कि आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए ओपन the app. आप जब इस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे फ़ोन से तो एक एप्लीकेशन इंस्टॉल होगी, या फिर आप फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए यूएसबी केबल का यूज़ कर लीजिए, क्योंकि आप जब यूएसबी केबल लगाओगे तो एक लिंक ओपन होगी। मैं यहाँ पर आपको वीडियो दिखा दे रहा हूँ कि आप जब इस टाइप से आप यूएसबी लगाओगे तो यहाँ पर एक लिंक ओपन हो रही है, लिंक आ रही है, और इस पर क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन आपका इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पर एक लिंक आई है, इस पर आपको व्यू बटन पर क्लिक करना है। व्यू बटन पर क्लिक करने के बाद एक एप्लीकेशन इसमें डाउनलोड होगी। यहाँ पर देख सकते हो ये Zlink डाउनलोड, आपको डाउनलोड बटन पर क्लिक करना है। फाइल माइट बी हार्मफुल, आपको डाउनलोड एनीवे पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपका ये जो एप्लीकेशन है ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। ये six point seven four M B का है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये डाउनलोड हो चुकी है। उसके बाद आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक करना है, then install.
Install anyway, blocked by play protected, install anyway. यहाँ पर सबसे पहले सेकेंड स्टेप में आपको ब्लूटूथ कनेक्ट करना है और हॉटस्पॉट को भी कनेक्ट करना है। तो ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए मैं यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर चला जाता हूँ। देन यहाँ पर मैं ब्लूटूथ को ओपन कर ले रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले ब्लूटूथ, इसमें भी ब्लूटूथ ओपन कर ले रहा हूँ, ब्लूटूथ, और यहाँ पर मैं सर्च बटन पर क्लिक कर ले रहा हूँ। देन यहाँ पर आपको पासवर्ड टाइप करना है फोर टाइम ज़ीरो। आपके केस में आप यदि चेंज किए हो तो ये पासवर्ड डालना, पेयर। यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुकी है, कनेक्टेड टू फ़ोन कनेक्टेड। अब आपको क्या करना है, फिर से Zlink5 एप्लीकेशन को ओपन करना है। फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा, फर्स्ट बार जब आप कनेक्ट करोगे तो ये सब प्रोसेस आपको करना होगा। सेकेंड टाइम में ये सब प्रोसेस नहीं करना होता है, बस दोनों की एप्लीकेशन ओपन करो, Mirror Link हो जाती है। अब मैं यहाँ पर जेड, जेड प्लस एप्लीकेशन को ओपन कर ले रहा हूँ। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वायरलेस कनेक्शन पर क्लिक करना है और ये आपका ब्लूटूथ कनेक्टेड शो कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये ब्लूटूथ कनेक्टेड। सेकेंड स्टेप में आपको फ़ोन की हॉटस्पॉट को ऑन करना है, तो टर्न ऑन, यहाँ पर ये वाईफाई हॉटस्पॉट ऑन, ये ऑन हो गई। देन आपको यहाँ पर वाईफाई की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर ये हॉटस्पॉट आएगी, आप यहाँ पर क्लिक करके इसकी पासवर्ड टाइप करना, देन कनेक्ट बटन पर क्लिक करना, तो ये कनेक्ट हो जाएगी। ये मैंने पहले से ये कनेक्ट किया हुआ था तो ये कनेक्ट हो चुकी है। एक बार बैक कर रहा हूँ और यहाँ पर भी आपको एक बार बैक करना है, देन आपको यहाँ पर बैक करना है। और जब यहाँ पर आप बैक करके यहाँ पर जब आप आओगे एप्लीकेशन के अंदर स्टार्ट स्क्रीन प्रोजेक्शन पर क्लिक करना है, तो आपका यहाँ पर इस टाइप से इंटरफेस आएगी। स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना और जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये स्क्रीन मिररिंग हो चुकी है। और अब मैं यहाँ पर आपको वीडियो प्ले करके दिखा दे रहा हूँ यूट्यूब।